हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सबका। मेरा नाम है आरजू सेठ और आप देख रहे हैं महाकुंभ 2025 की स्पेशल कवरेज। इस वक्त हमारी मौजूदगी प्रयागराज में है और तस्वीरें आपको दिखाएंगे क्योंकि इस वक्त मेरी मौजूदगी बहुत ही खास जगह पर है। इस वक्त हम Shivalay Park में मौजूद हैं और अगर आप देखें तो किस तरीके से काम जो है वो जोरों पे चल रहा है क्योंकि इसका इनॉग्रेशन महाकुंभ 2025 से पहले का हो, पहले होना है और इसीलिए आप देखिए किस तरीके से चाहे नंदी हो उनको भी बड़ी खूबसूरती के साथ यहाँ पर बनाया जा रहा है। अगर बात करें तो वेस्ट मटेरियल से इन सभी आकृतियों को बनाया जा रहा है। आर्ट, सिविलाइजेशन, इन सभी का प्रतीक जो है वो यहाँ पर दिखाया जाएगा और पूरे स्टेट की एक झलक जो है India के वो देखने को मिलेगी। वहीं अगर एक तरफ नंदी है तो दूसरी तरफ शिवा का जो टेम्पल है वो भी यहाँ पर बनाया जा रहा है। आप देख सकते हैं बिल्कुल Kedarnath की रेप्लिका जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। नंदी जो है वो जो मंदिर है उसको देखती हुई नजर आ रही है, यानी कि अपने शिव को देखती हुई नजर आ रही है। हमारे साथ तमाम गेस्ट भी मौजूद है और सबसे खास हमारे साथ बातचीत करने के लिए हिमांगी सखी किन्नर जगत गुरु जो है वो मौजूद है। मैम बहुत शुक्रिया आपका हमसे बातचीत करने के लिए और अपना समय निकालने के लिए। मैम अगर बात करें तो किस तरीके से आप देखती हैं महाकुंभ 2025 को और कैसी तैयारियां चल रही हैं फिलहाल?
तैयारियां हम सब देख रहे हैं और अभी आपने स्वयं बताया कि किस तरह से इतना सुंदर नंदी जी का निर्माण हुआ, Kedarnath जी का निर्माण हुआ है, बनारस काशी का भी निर्माण हुआ है। तो हमें इस महाकुंभ में बहुत सारा बदलाव देखने मिल रहा है। जिस तरह से 2019 में जो अर्ध कुंभ हुआ और अब जो 2025 में महाकुंभ और दिव्य कुंभ और भव्य कुंभ जो बनाया जा रहा है, उसमें हम देख रहे हैं कि ये पार्क के अंदर इतनी सुंदरता से हमारी सनातन धरोहर को बताया जा रहा है कि किस तरह से Kedarnath है, नंदी जी है, शिव जी है, उसके बारे में पूरा वर्णन दिखाया जा रहा है, पूरा भारतवर्ष इसमें दिखाया जा रहा है। तो हम और आप यही देख रहे हैं कि ये 2025 का कुंभ बहुत ही हिस्टोरिकल कुंभ होगा।
मैम अगर बात करें तो जिस तरीके से हम देख रहे हैं जहां एक तरफ ट्रेडिशन को बढ़ाया जा रहा है तो वहीं पे मॉडर्न चीजें भी देखने को मिल रही हैं। ड्रोन शो देखने को मिलेगा, रोबोटिक फायर टेंडर्स जो है वो देखने को मिल रहे हैं। तो किस तरीके से ये जो चीजें देखने को मिल रही हैं ये यंगस्टर्स को भी अट्रैक्ट करेंगी अपना कल्चर जानने के लिए, अपना जो उनका रिलीजन है उसको समझने के लिए, उनको किस तरीके से अट्रैक्ट करेंगी?
उनको ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगी, क्योंकि जब तक अट्रैक्शन नहीं होगा तो हमारी न्यू जनरेशन्स की जो पीढ़ियां हैं, जो बच्चे हैं, वो किस तरह से समझ पाएंगे सनातन संस्कृति और धरोहर को और मंदिरों को। तो ये जो ड्रोन शोज है ये बहुत ज़रूरी है, ये आज के ज़माने के लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। पहले ज़माने की बातें अलग थी और आज की पीढ़ियों के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है, ये बहुत महत्वपूर्ण रखता है। और ड्रोन शोज़ की जहाँ तक आप बात कर रहे हैं, ये होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्या होता है आज के ज़माने में यंगस्टर्स अट्रैक्शंस के ऊपर ज़्यादा बिलीव करते हैं। अब ये पार्क इतना बड़ा पार्क बना है तो ये क्यों बना है? ये अट्रैक्ट करेगा लोगों को, गांव-गांव के लोगों को अट्रैक्ट करेगा और सब आएंगे देखने के लिए, Kedarnath को देखने आएंगे तो नंदी जी को देखने आएंगे, शिव जी का प्रतिमा को देखने आएंगे। और ये जो आपने अभी बताया क्रैब, क्रैब से जब इतना बड़ा निर्माण हुआ है, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से thanks कहती हूँ योगी सरकार को, thanks कहती हूँ मोदी जी को, जिन्होंने सनातन संस्कृति को बचाया है और लोगों को दिखाने का कार्य कर रहे हैं, आने वाली पीढ़ियों को समझाने का कार्य कर रहे हैं, क्योंकि हमारी आने वाली पीढ़ियों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि धर्म के बारे में नॉलेज होना। It should be the knowledge to upcoming new generations, childrens.
बिल्कुल सही बात कही आपने, क्योंकि यंगस्टर्स को अपने धर्म के बारे में जानना वो सबसे बड़ी चीज़ है। अगर बात करें तो महाकुंभ 2025 की बात करें या पहले भी जो कुंभ हुए हैं उनमें भी हमने देखा कितनी बड़ी संख्या में लोग आते हैं और इस बार भी 40 करोड़ के लगभग लोगों के पहुंचने की बात जो है वो कही जा रही है। तो अगर बात करें तो क्या टेक अवेज हैं, क्या लेसन है जो एक इंसान महाकुंभ से ले सकता है?
महाकुंभ से कई सारे लेसन्स हम ले सकते हैं और उसी अगर हम देखें तो पॉजिटिव दृष्टिकोण से अगर हम देखें, कई लोग नेगेटिवली भी लेते हैं, मगर हम कहते हैं हर चीज़ को पॉजिटिव लो। 2025 का ये भव्य कुंभ है, इसमें किस तरह से किन्नर समाज सम्मिलित हो रहा है, किन्नर समाज जो पूरी दुनिया देख रही है आज की डेट में, जिसे कोई नहीं पूछ रहा था, आज संत महात्माओं ने उन किन्नर समाज को गले लगाया और बड़े-बड़े पदों पे बिठा दिया है जो कभी सोचा नहीं था। तो ये बहुत बड़ी चीज़ आपको क्या ये कुंभ में देखने मिल रही है। और इसके अलावा कुंभ के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे शाही स्नान है। शाही स्नान में हम कैसे जाना है, कैसे पूजा करना है, कैसी पद्धति है। और फिर इसमें ये भी चीज़ें हैं कि भाई संत महात्मा किस तरह से महामंडलेश्वर, मंडलेश्वर, जगत गुरु का पद पीढ़ियों को दे रहे हैं और किस तरह से हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर है, जिस तरह से जो भागवत के माध्यम से लोगों को प्रचार प्रसार भी हो रहा है। आज देखते हैं हम बड़े-बड़े एलईडीज लगते हैं तो उसमें कथाएं सुनाई जाती है, दिखाई जाती है और हमारे सनातन धरोहर को भी दिखाया जाता है। तो ये न्यू जनरेशन्स की पीढ़ियों के लिए ही तो है।
है ना? क्योंकि हमें न्यू जनरेशन्स की पीढ़ियों को बताना बहुत ज़रूरी है। हम कई बार देखते हैं कि मुस्लिम्स कम्युनिटी को भी हम देखते हैं, वो अपने मज़हब को बचाने के लिए, अपने मज़हब को स्ट्रॉन्ग करने के लिए वो बच्चों को अपना ज्ञान देते हैं अपनी कम्युनिटी का, जैसे है कि नहीं मदरसे में। तो मैं ये कहती हूँ कि हमारे भी आज के सनातन धर्म के जो छोटे-छोटे बच्चे हैं उनको भी अब संत समाज ज्ञान दे रहा है। छोटे-छोटे बच्चों को धर्म का ज्ञान, शास्त्रों का ज्ञान दे रहा है। क्यों दे रहा है? इस ये कुंभ में वो भी चीजें देखने मिलेंगी आपको। तो ये कुंभ जो है हिस्टोरिकल कुंभ इसीलिए तो कहा जाता है।
और मैम अगर बात करें तो कहीं ना कहीं ये महाकुंभ मेला एक बड़ा रोल प्ले करता है यूनिटी को भी बढ़ाने के लिए। एक सबको एकजुटता दिखती है जब सब आते हैं, हर वर्ग के लोग यहाँ पहुँचते हैं और सिर्फ India के ही नहीं बल्कि मैंने जब बात करी तो फॉरेन से लोग जो है वो महाकुंभ पहुँच रहे हैं।
देखिए, इसीलिए तो योगी जी ने कहा था, है ना, कि एकता की बात कही है, बटो मत, बटोगे तो कटोगे कहा योगी महाराज ने। तो क्यों कहा? उन्होंने ये नहीं कहा हिंदू मुस्लिम को अलग करने के लिए, उनका कहना था कि हमारा पूरा भारतवर्ष एक छत के नीचे आए। और सबसे बड़ा उदाहरण का स्तोत्र है हमारा ये 2025 का महाकुंभ, जो ये महाकुंभ पूरे विश्व को दर्शाएगा एकता का प्रतीक, क्योंकि भारत एक है, एकजुट है। भारतवर्ष के सनातनी जितने भी है वो कभी हिंदू मुस्लिम नहीं करते हैं, सब एकजुट हो और आए एक छत के नीचे कि आने वाले टाइम में बांग्लादेश जैसे लोग, है ना, पाकिस्तान जैसे लोग, जिहादी जैसे लोग हमारे भारतवर्ष पे हावी ना हो जाए। इसीलिए हमारे योगी जी का कहना था कि एकजुटता की बात उन्होंने कही, प्रधानमंत्री जी भी एकजुटता की बात कर रहे हैं और यही एकजुटता इस प्रयागराज की भूमि पे देखने मिलेगा 2025 के इस महाभव्य दिव्य कुंभ में देखने मिलेगा आपको।
बिल्कुल, तो देखिए एक झलक जो है वो हमें एकता की देखने को मिलेगी। अगर महाकुंभ की बात करें तो भव्य होगा, दिव्य होगा। जिस तरीके से हमारे जो यहाँ पर गेस्ट है वो बता रहे हैं कि इंतजार है महाकुंभ का, कुछ ही दिन रह गए हैं और हर कोई उसका इंतजार कर रहा है कब महाकुंभ स्टार्ट होगा और कब वो रिचुअल्स जो है उनकी शुरुआत होगी। हमारे साथ और भी गेस्ट मौजूद हैं, एक एक करके हम उनसे भी बातचीत करेंगे। डॉक्टर श्याम प्रसाद बीजेपी लीडर जो है वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। किस तरीके से तैयारियां जो हैं वो सरकार ने की हुई हैं, हम देख रहे हैं पूरा प्रयागराज जो है वो सजता हुआ दुल्हन की तरह लग रहा है।
देखिए, आपके मीडिया के माध्यम से मैं बोलना चाहता हूं, जिस तरह आपने कहा कि मैं खुद देख रही हूं कि पूरा प्रयागराज दुल्हन जैसे सजी हुई है। तो एक तो मैं ये कह सकता हूं कि देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी और उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी, और योगी आदित्यनाथ जी योगी हैं, जैसा उनका भेष है वैसा उनका कार्य है। अगर अभी आपने कहा ना किन्नरों के बारे में सोचना, ये छोटी बात नहीं है, उनको मेन धारा में जोड़ना ये छोटी बात नहीं है। आप कुंभ की बात कर रही हो तो मैं 2013 में कुंभ में पहुंचता हूं। 2013 में यहाँ पे कुंभ था, 2019 में यहाँ अर्ध कुंभ था। 2013 के जो कुंभ हुआ था उसमें सपा की सरकार थी और सपा की सरकार ने प्रभारी मंत्री कुंभ कौन आजम खां बने थे। हिंदुओं का हिंदुओं का आस्था का विषय था ये कुंभ। 2013 का कुंभ हिंदुओं का आस्था का विषय था, 2019 का कुंभ हिंदुओं का आस्था का विषय था, 2025 का कुंभ भी हिंदुओं का आस्था का विषय था। आपको मैं बताना चाहता हूं 2013 का जो कुंभ था, यहाँ इतना बड़ा भगदड़ मचा कि कितने लोग हमारे खत्म हो गए। आपको मैं बताना चाहता हूं कि आप आजम खां जी, माहौल खुशी का है।
अगर हम अभी बात करें तो क्योंकि माहौल है खुशी का, तो हम याद करेंगे, हम जानना चाहेंगे कि क्या तैयारियां हैं फिलहाल अभी।
देखिए हम देखिए कोई भी चीज आदमी गम से निकल के जब खुशी तरफ आता है ना, तो गम को मैंने बरता दिया, अब मुझे खुशी की बात कर रहा हूं 2025 में।
अगर हम तैयारी की बात करें तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि अब हम आगे बढ़ रहे हैं, ये विश्व गुरु बनने जा रहा है भारत।
ये मैडम हम लोग जहां पे खड़े हैं, आप विश्व गुरु की बात पूरा देश कर रहा है और उसमें मैं भी हूं और उसमें माननीय मोदी जी भी हैं और योगी जी भी हैं। पूरा देश उनके समर्थक विश्व गुरु और हिंदू राष्ट्र की कल्पना कर रहा है। और उसी तर्ज पे प्रयागराज नैनी में भारत के नक्शा के तर्ज पर हमारा सनातन धर्म कहाँ, कौन सी मंदिर हमारे सनातन धर्म को बढ़ा रहा है, उस चीज को उस लोकेशन पे दर्शाना ये योगी और मोदी का ही कार्य हो सकता है। ये अदर लोग सोच, अदर सरकारें सोच नहीं सकती। आज पूरा देश सनातन के रास्ते पे चल चुका है, आज पूरा देश हिंदुत्व के रास्ते पे चल चुका है। मोदी जी ने कहा, योगी जी ने कहा कि ना बटना है और ना कटना है। एक्चुअली आपको बता दूं, यह कुंभ साबित कर देगा 2025 का कि मोदी जी का कहना क्या था और योगी जी का कहना क्या था। न हिंदू कभी बटा है और न बटेगा। ये भारत, भारत देश है, ये हिंदुस्तान हिंदुओं का देश है।
हर किसी का है, सब यहाँ पर मिलकर रहते हैं और सभी का ये देश है। और हम देखते हैं यही खूबसूरती है भारत की, जब हर कोई यहाँ पर मिलकर रहता है। और अगर बात करें तो प्रयागराज में भी किस तरीके से तैयारियां चल रही हैं, हर कुछ देखते बन रहा है। हमारे साथ हिस्टोरियन ललित मिश्रा जी भी मौजूद हैं। सर, आपसे तो सबसे पहला सवाल यही रहेगा, एक ओरिजिन और किस तरीके से महाकुंभ इवॉल्व हो रहा है उसके बारे में सबसे पहले बताइए।
आपने पहला सवाल पूछा ओरिजिन, तो आपको ओरिजिन बताता हूँ मैं कि जब से इसका इसके कुंभ के हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स की ओरिजिन होती है तब से इंटरनेशनल अपने फॉर्मेट में। सेवन सेंचुरी में चाइनीज ट्रैवलर ह्वेन सॉन्ग ने सबसे पहली बार कुंभ का रेफरेंस दिया और वो उस समय ही पहला रेफरेंस ही इंटरनेशनल रेफरेंस है। उसके पहले से हमारी ट्रेडिशन चलती रही और ये कुंभ है, ये वर्ल्ड का अकेला एस्ट्रोनॉमिकल फेस्टिवल है। आप दुनिया वर्ल्ड की सारी कंट्रीज़ की हिस्ट्री देखेंगे तो जो न्यू ईयर है, astronomy is limited to the new year, but पहली बार India दिखा रहा है पूरे वर्ल्ड को कि यार every festival has an astronomical basis. तो ये इसका इम्पोर्टेंस है। इसमें सन, मून और जुपिटर तीनों की एक साथ जब एक कॉम्बिनेशन बनता है तब कुंभ होता है। और ऐसा पूरे वर्ल्ड में कहीं किसी कल्चर में since the past four five thousand years कहीं नहीं होता। It is happening here. दूसरा, सबने जो बात कही कि यहाँ पर पूरे भारत की एकता, सबको साथ में मिलने का और वो उत्साह है, तो उसका उसको इंडोर्स करती है यहाँ की हिस्ट्री। यहाँ प्रयागराज में एक हमारे एक बहुत ही एंशियंट टाइम के प्राचीन किंग हुए हैं, एम्परर <clears throat> समुद्रगुप्त। तो समुद्रगुप्त का एक यहाँ इंस्क्रिप्शन है जिसमें पहली बार Indian history में पूरे भारत के ऑल चारों साइड के जो हमारे प्लेसेस हैं, पूरे भारत का जो क्षेत्र है, जो पूरा एरिया था, पूरे एरिया का डिस्क्रिप्शन पहली बार प्रयागराज में मिलता है इन Indian history सोलह सौ सोलह सौ साल पहले। उसके बाद में आ, हम देखते हैं कि उस आगे चलकर एक मुगल एम्परर होता है जहांगीर, तो जहांगीर भी अपनी इंस्क्रिप्शन उसी पिलर पर इंस्क्राइब करवाता है जहां समुद्रगुप्त ने करवाई हुई थी। Now it after after some twelve hundred years, twelve hundred years, Mughal emperor instead of you know making its own pillar, उसी सेम पिलर जो हिस्टोरिकल पिलर आ रहा था, it also shows the continuity. उसी ट्रेडिशन को जहांगीर ने आगे बढ़ाया, हालांकि वो खुद बना सकते थे, तो थोड़ा सा ट्रिकी भी है कि उन्होंने खुद नहीं बनाया। इसके बाद हम देखते हैं कि ब्रिटिश पीरियड में यहाँ शुरू से इंटरनेशनल ट्रेवलर्स आते रहे हैं और हम देखते हैं अभी यूक्रेन और रसिया के बीच में वॉर हो रहा है, बट नाइनटीन ट्वेंटी से यहाँ पर रशियंस आते रहे हैं और इस जगह पर ऐसा है कि रशियन और यूक्रेन दोनों एक ही स्लाव कम सॉरी स्लाव कम्युनिटी है, दोनों कम्युनिटी के लोग और अपने एक ही इंडियन गुरु के साथ में पिछली बार पिछले कुंभ में आए थे Swami Vishnu Devanand. He was the common guru under his disciplehood. Ukrainians भी आए और रशियंस भी आए। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन जो जिन्होंने हिंदुज्म अपनी वे ऑफ लाइफ है और आचार्य जसपाल ऐसा कुछ नाम था, उनके साथ में आए। तो बैंड के बैंड विदेशी आते रहे हैं। तो ये हमारी कल्चर का इंटरनेशनल इनटेंजिबल एक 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 ओरिजिन है और उसका एक प्रतीक है जो पूरे वर्ल्ड में कैलिफोर्निया तक से यहाँ पर पिछली बार आए हुए हैं कल्चरल ग्रुप लेकर के विजिटर्स। तो सारी दुनिया को भारत का संदेश देता है जो देख रहे हैं आप कि मोदी जी ने और योगी जी ने यहाँ पर पूरा एक मैप लगाया बनाया हुआ है सारे तीर्थ स्थलों का, Kedarnath धाम का नंदी आपने पहले ही बताया। तो पूरे भारत का जो मैप बनाया हुआ है वो अनकॉन्शियसली जो समुद्रगुप्त की जो प्रेज है यहाँ पर 1600 ईयर्स ओल्ड यही प्रयागराज में, उसकी ही रिप्लिका दिख रही है in a different way, intangible way. और ये यूनेस्को की साइट है, यूनेस्को कुंभ जो है हमारा यूनेस्को की हेरिटेज में इंस्क्राइब्ड है, इसे रिकॉग्निशन रिकॉग्निशन मिली हुई है। तो मुझे लग रहा है कि सारा भारत यहाँ पर अपने आप को एकीकृत करेगा, देशी विदेशी सब मिलेंगे और सनातन की पवित्रता भी यहाँ बनी रहनी चाहिए। ये एक लोगों की डिमांड है। तो मैं समझता हूँ कि सरकार और सर्व हमारे साधु संत महात्मा सब इसे इंश्योर करेंगे।
अगर बात करें तो कई सालों से कुंभ जो है वो हो रहा है, कितना बदला है कुंभ, और अगर बात करें तो कितना महत्वपूर्ण और कितना खास इस बार का महाकुंभ 2025 का होने वाला है?
देखिए, कुंभ ऐसा फेस्टिवल है कि जब भी ये होता है हिस्ट्री क्रिएट करता है। तो 1906 में जब आपने पूछा है सवाल, 1906 में यहाँ पर कुंभ हुआ, पर उस कुंभ में कॉलरा ये स्प्रेड हो गया और around 200 people were you know died because of the infection वो हुआ बाहर ये इस कुंभ में। पर वो इन्फेक्शन भी इतना ज़्यादा नहीं था क्योंकि यहाँ पर दो लाख लोग एक साथ रह रहे थे उस समय भी, तब भी इसने हिस्ट्री क्रिएट करी। तो 1999 में आ, फिर कुंभ हुआ, फिर इसने हिस्ट्री क्रिएट करी और उसके रिकॉर्ड्स पूरे वर्ल्ड में सभी आर्काइव्स में मिल रहे हैं। इसके बाद अभी जो पिछला कुंभ हुआ था तो उसमें two 220 million people came और बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन का फर्स्ट पायलट हुआ पिछले कुंभ में, जो इस बार इंप्लीमेंट होने जा रहा है। तो एवरी जो पिलग्रिम्स हैं जो भी आएंगे उनकी बायोमेट्रिक्स ली जाएगी ताकि कोई भी यहाँ पर खो, कोई भी बच्चे, छोटे बच्चे या कोई भी आ रहा है विकलांग हैं तो वो खो ना जाएं, उनकी बायोमेट्रिक्स रहेगी, बायोमेट्रिक्स उनको उनको सबकी एंट्री ट्रेस की जा सकती है। इसके अलावा टेक्नोलॉजिकली हेल्थ हेल्थ केयर में काफ़ी इन्वेस्ट किया है गवर्नमेंट ने, हम देख रहे हैं। और हेल्थ केयर में इन्वेस्टमेंट तो ब्रिटिश पीरियड से हमें हिस्ट्री बता दी कि 1801 में जब पहली बार ब्रिटिश ने प्रयागराज को अपने कंट्रोल में लिया तभी कुंभ हुआ था, और 1801 में ही उन्होंने भी हेल्थ केयर की ओर ध्यान देना शुरू किया। तो वो भी जानते थे कि यह इतना विशाल लार्ज स्केल का ये सेलिब्रेशन है तो उसमें कोई भी डिस्कम्फर्ट या डिसकंटेंट नहीं होना चाहिए, लोग सुख से आएँ और खुशी से जाएं। तो ब्रिटिश ने भी इंश्योर किया। और ये एक, एक कुंभ ऐसा ओकेजन था जब यहाँ पर नेशनल मूवमेंट के दौरान फ्रीडम फ्रीडम जब हम we are fighting for the freedom, उस टाइम पर यहाँ बहुत सी स्ट्रेटजीज बनाई जाती थी। तो यहाँ जो अभी आप देख रहे हैं कि दिल्ली के आसपास किसान आंदोलन कर रहे हैं, तो पहले किसान आंदोलन की भूमिका इसी प्रयागराज में हुई थी 1920 में, जब मदन मोहन मालवीय, जिन्हें भारत रत्न दिया गया बाद में, उन्होंने यहाँ किसानों को इकट्ठा करना शुरू किया था अंग्रेजों के खिलाफ। तो इसका एक हमारी राष्ट्रीय स्वतंत्रता के आंदोलन में भी योगदान है, सांस्कृतिक योगदान है। यहाँ स्वामी विवेकानंद भी आए रहे, यहाँ पर ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी के लेखक, वो भी यहाँ पर आए और यहाँ उन्होंने माइथोलॉजी उन्होंने लिखा हुआ है, तो उन, उन्होंने उनके एक माइथोलॉजिकल गुरु हैं जो 2000 ईयर्स ओल्ड हैं, महाअवतार बाबा। तो जब यहाँ आए वो ऑटोबायोग्राफी के लेखक, तो स्वामी परमहंसानंद, तो उनको पहली बार उनसे उनकी मीटिंग हुई है यहाँ प्रयागराज कुंभ में। तो इस तरह से जिस भी सेक्टर में आप देखेंगे तो हर सेक्टर में एक इम्पोर्टेंस, एक नयापन, एक you know new thing, new light of the culture सब आपको मिलेगी।
और अगर बात करें तो हम देखते हैं किस तरीके से जो इस स्पिरिचुअल ट्रेडिशंस फॉलो होते हैं कुंभ में, जो भी रिचुअल्स किए जाते हैं उनके बारे में अगर आप बताएं किस तरीके से वो रिचुअल्स करे जाते हैं, कौन से दिन सबसे खास रहने वाले हैं, जैसे अगर महाशिवरात्रि जो है वो भी पड़ रही है, किस तरीके से रहने वाला है, क्या कुछ खास रहने वाला है?
जो रिचुअल्स हैं दो तरह के हैं, एक तो तिथि के आधार पर जैसे शिवरात्रि, तो शिवरात्रि तिथि के आधार पर, और दो और रिचुअल यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है कुंभ के लिए। और जो हमारे साधु सन्यासी हैं उनमें आपस में कंपटीशन भी रहता है कि हम पहले नहाएं, आप पहले नहाएं, इस तरह। तो ये है एकादशी, तो कई बार एकादशी पड़ेगी, तो एकादशी और अमावस्या, यदि अमावस्या सोमवार को पड़ती है मंडे, तो सोमवती अमावस्या का बहुत बहुत महत्व है, मौ-, मौनी अमावस्या का बहुत बहुत महत्व है, एकादशी का बहुत महत्व है। तो आप देखेंगे कि इन दिनों में एकादशी और अमावस्या के दौरान बहुत भीड़ यहाँ बढ़ जाएगी। नेपाल से लेकर श्रीलंका से लेकर सब जगह के लोग जो हिंदू, हिंदू सनातन धर्म के किसी भी ट्रेडिशन में हैं, बहुत बड़ी संख्या में आकर यहाँ सम्मिलित होते हैं। उन दिनों समस्या चैलेंज रहेगा प्रयागराज वासियों के लिए कि वो इतना, इतने लोगों का लोड कैसे लेगी ये सिटी।
बिल्कुल, उसको लेकर ही तैयारियां जो है वो प्रशासन की तरफ से की जा रही हैं, क्योंकि हम लगातार उनसे भी बातचीत कर रहे हैं और वो बता रहे हैं किस तरीके से तैयारियां जो है वो जोरों शोरों पर है, कोई भी कमी छोड़नी नहीं जाएगी और हर एस्पेक्ट पे काम जो है वो किया जा रहा है। फिलहाल जहां पर हम मौजूद हैं इसकी खासियत भी बता-, बताएंगे आपको, क्योंकि बहुत खास शख्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं जो इसके बारे में बताएंगे। हमारे साथ कॉन्ट्रैक्टर जो है ये पूरा जो शिवालय मंदिर तैयार हो रहा है, और एक खास जानकारी आपको दे दें, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो हैं वो भी यहाँ पर पहुंचेंगे और इसका जायजा लेंगे, क्योंकि महाकुंभ 2025 से पहले इसको इनॉग्रेट किया जाना है, इसको तैयार करके खड़ा कर देना है, क्योंकि यहाँ पर जो मिलियंस लोग जो प्रयागराज पहुंच रहे हैं उनको भी यहाँ पर आना है, इसके, इसको देखना है और इसको अपनी आंखों में बसा लेना है। कॉन्ट्रैक्टर, कॉन्ट्रैक्टर साहब, कितनी तैयारियां हो गई हैं, क्या कुछ बना है और क्या कुछ खास जो है श-, श-, अगर Shivalay Park में जब लोग आएंगे तो देखेंगे?
मैम मेरा नाम गुरप्रीत सिंह है, मैं आर्टिस्ट हूँ। जो जितने स्ट्रक्चर आर्ट स्ट्रक्चर बन रहे हैं जो हम बना रहे हैं। और यहाँ पे सर मैम बारह ज्योतिर्लिंग है और बहुत सारे जो और भी शिवा को लेके जो मेन temples हैं वो हैं। और हमारे पास नंदी का स्कल्पचर रहेगा और अमृत मंत्र का स्कल्पचर रहेगा और हमारे पास प्ले जोन रहेगा। हमारे पास जो पार्किंग, जो हमारे पास जो इधर बोटिंग करने के लिए India मैप में हमारा वाटर बॉडी रहेगा और बहुत सारी चीज़ें मैम हमारे पास यहाँ पे पार्क में अवेलेबल रहेंगी। और जो भी हमारे महाकुंभ में आ रहे हैं उनके लिए मैम घूमने के लिए बहुत अच्छा हम एक नया पार्क तैयार कर रहे हैं मैम।
आप लोगों की भी बहुत खुशी होगी क्योंकि महाकुंभ हो रहा है और इसी बीच आप लोगों को मौका भी मिल रहा है। अब आपने जैसे बात की, आर्टिस्ट भी आप हैं, तो आपने अपनी कला को यहाँ पर दिखाया है, जो मिलियंस लोग आएंगे वो आपकी कला को देखेंगे इसके जरिए।
हाँ जी, हाँ जी मैम, वो तो है और हमको बहुत खुशी है मैम कि महाकुंभ में हमारे को ए, पहली बार हमको ऑप्शन मिला कि हम काम कर रहे हैं, तो इसलिए खुशी तो मैम हमको और है कि हमारा लोग जो हमने बनाया वो लोग देखें। और इसके लिए हम बहुत सारे मैम हमने नए प्रयास भी किए हैं, जैसे हमने बहुत सारा ऐसा मटेरियल यूज़ किया है जो बिल्कुल लोग वेस्ट मानते हैं, जैसे कबाड़ मानते हैं, तो हमने उनसे आप लोग को कुछ अनोखा करने की कोशिश की है मैम हमने।
और अगर बात करें तो कब से इस पे काम होना शुरू हो गया था, कब से आप लोग इस पे काम कर रहे हैं? क्योंकि हम देख रहे हैं काफी भव्य और दिव्य ये मंदिर जो है वो नजर आ रहा है, काफी एकड़ जमीन में फैला हुआ है। किस कब कितना टाइम लग रहा है और अभी भी हम देख रहे हैं तैयारी चली रही है।
मैम ऐसा है ना, हम लगभग तीन से चार मंथों से हम लगातार इस स्ट्रक्चर को तैयार करने में लगे हुए हैं और हमारे साथ बाईस तेईस आर्टिस्ट हैं जो उड़ीसा, बंगाल, अलग अलग स्टेट से आए हुए हैं और हमारे साथ लगभग तीन सौ चार सौ लेबर जो हमारा दिन रात करके हमारा काम कर रही है। और ये दस एकड़ में फैला हुआ पार्क है और ये बहुत टाइम से हम बना रहे हैं इसको मैम। हाँ हाँ जी जी मैम।
काफी समय से आप बना रहे हैं ये लोग। और अब खास बात उन्होंने ये बताई है कि दिन रात जो है, जो वर्कर्स जो है वो काम कर रहे हैं। अभी भी अगर आपको दिखाएं तो देखिए मेरे पीछे आप देख सकते हैं किस तरीके से काम जो है वो यहाँ पर वर्कर्स लगातार कर रहे हैं और बहुत बड़ा योगदान जो है वो इनका भी रहने वाला है, क्योंकि महाकुंभ में जिस तरीके से आकृतियों को तैयार किया जा रहा है उनको ये सजा रहे हैं। और अगर बात करें तो सभी स्टेट्स के जो लोग हैं, आर्टिस्ट हैं, वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, क्योंकि अगर बात करें तो यहाँ पर हर उस चीज को दिखाया गया है। जो स्टेट्स, तमाम स्टेट्स की जो पहचान है उनको यहाँ पर दर्शाया जाएगा इस पार्क में और वहीं वाटर बॉडीज तैयार की गई हैं। और अगर इस पार्क की खास बात बताएं Shivalay Park की, तो इसको India के मैप को यहाँ पर दर्शाया गया है। अगर आप ऊपर आसमान से इस पार्क को देखेंगे तो आपको लगेगा कि आप भारत का मैप जो है वो देख रहे हैं। तो काफी सुंदर इन चीजों को बनाया गया है, इस मंदिर को तैयार किया गया है। और वहीं अगर बात करें तो महाकुंभ 2025 के लिए भी लोग बेताब नजर आ रहे हैं। क्या कुछ अलग होगा, क्या कुछ खास होगा, इसका इंतजार लोग महाकुंभ के लिए कर रहे हैं। कैमरा पर्सन हिमांशु नेगी के साथ मैं Arzoo Seth, India news, NewsX, Delhi.
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.